बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायकों में। तो मेरे प्यार से आज मैं आपको बताऊंगा कि बहुत से लोग चाय में चाय की पत्ती का फ्लेवर टेस्ट ले ही नहीं पाते। karak chai होती क्या है, कौन से अंदर के राज हैं। जो प्योर चाय पीने वाले लोग हैं ना, आज की वीडियो से वो ज़रूर एग्री करेंगे और कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि मैंने जितनी बातें कही सभी मज़ेदार और सभी जो हैं वो ऑथेंटिक हैं। ऐसी ही karak chai आपको मिलेगी, कैसे मिलेगी, क्यों मिलेगी, सारी बातें डिस्कस करते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे एक कप भर के हमने लेना है पानी का और इसको देखें ये मसाले हैं, इसमें हम इलायची ऐड करूँगा, लौंग ऐड करूँगा, ये आपकी मर्ज़ी होती है, ठीक है। आपको जो मसाले अच्छे लगते हैं आप वो ऐड कर लें। इनका मेन Recipe से कोई ताल्लुक नहीं है, जो चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तीन इलायची ऐड कर देंगे क्योंकि तीन कप चाय बना रहा हूँ मैं। दो लौंग ऐड कर देंगे, आप इसकी जगह अदरक ऐड कर सकते हैं, दालचीनी ऐड कर सकते हैं, या इन दोनों चीज़ों को आप स्किप कर दें। मेन चीज़ ये नहीं है, असल चीज़ जो है वो ये कि जब पानी गर्म होगा तो डायरेक्ट इसके अंदर मैंने पत्ती ऐड करनी है, ठीक है। तो तीन लोगों की चाय, दो टीस्पून मैं इसमें पत्ती की ऐड करूँगा। मैं दूध को गर्म करके दूध के अंदर पत्ती ऐड नहीं करने वाला। ऐसा क्यों, ये क्या टेक्निक है, ये मैं आपको अभी बताता हूँ, ठीक है। तो दो चम्मच मैं यहाँ पे पत्ती की ऐड कर दूंगा। कोई सा भी ब्रांड अच्छा जो आपको यूज़, जो आपको पसंद हो आप यूज़ कर लें, ठीक है। अब यहाँ पे जो साइंस है, यहाँ पे जो टेक्निक है टेस्ट डेवलपिंग की, कड़कपन की, वो ये कि पानी के अंदर जब हम पत्ती को पकाते हैं ना तो पत्ती का रियल फ्लेवर निकलता है एज़ कंपेयर टू जब हम उसको दूध के अंदर पकाते हैं, ठीक है। दूध गाढ़ा होता है, दूध की जो कंसिस्टेंसी होती है वो और तरह की होती है। दूध के अंदर डायरेक्ट अगर हम पत्ती ऐड करें तो सही से पत्ती का फ्लेवर, पत्ती की खुशबू, पत्ती का इवन कलर नहीं निकल पाता। ये आप कलर देखें, ये एक मिनट के अंदर ही आ गया बस, बल्कि उससे भी जल्दी। अगर यही हमने ये दूध के अंदर ऐड की होती तो बात सिर्फ कलर की नहीं है, बात खुशबू और टेस्ट की भी है, ठीक है। तो आपने एज it is ही बनाना है। तीन कप चाय मैंने बनानी थी तो एक कप मैंने जो है ये पानी का लिया था, उसमें दो टीस्पून कावा यानी कि पत्ती। अब इसको अच्छे से पका के जब इसका कलर आ जाएगा, ओवर कुक नहीं करना कि काला हो जाए, तो चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से, तो मैं दो ढाई चम्मच इसमें ऐड कर दूंगा। तीन कप के लिए I think इतनी काफ़ी होती है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जो मैं दूध इसमें ऐड कर रहा हूँ ये उबला हुआ दूध है, ठीक है, ये कच्चा दूध नहीं है। कच्चा भी आप ऐड कर सकते हैं लेकिन कच्चे से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आपको नहीं मिलेगा। ये एक बहुत ही सीक्रेट है इस Recipe का। मतलब जब सुबह हमारे घर में दूध आता है ना तो उसको हम डायरेक्ट फ्रिज में नहीं रखते, उसको पहले बॉयल करते हैं फिर रखते हैं। इससे दूध ख़राब भी नहीं होता, उसका फ्लेवर भी अच्छा हो जाता है। और जब इस तरह से चाय बनाई जाती है फिर तो कमाल हो जाता है। अब ये फेंट क्यों रहे हैं हम? फेंटने से चाय ज़रा फ्लफ़ी हो जाती है। याद रखिएगा ओवर कुक आपने इसको नहीं करना वरना इसका फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा।
अब मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। एंड वाला जो डोंगा है मैं ऊपर करके डालूंगा ताकि झाग बने, मुंह में पानी आए। और अभी आपके मुंह में पानी आ रहा होगा कि काश ये कप आपके हाथ में आ जाए। ठीक है, चलें जी, ये तो हो गया आपको दिखाने के लिए। अब चलते हैं मेन फाइनल लुक की तरफ। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब इसको ऐड करेंगे, एंड पे थोड़ी सी ऊपर करके झाग बना लेंगे। उसके बाद तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते दूसरी बातों के में प्यारा सा खूबसूरत सा कमेंट ज़रूर आज आपने करना है कि ये चाय आपको कैसी लगी। दुआ में रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, जानकारी को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।